जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथी त्रिशला में। एक नई दुनिया के अंदर हमने प्रवेश किया है। ये दुनिया उन लोगों की है जिसमें बहुत सारा दर्द है, बहुत सारी तकलीफ़ें हैं, बहुत सारा संघर्ष है, लेकिन फिर भी हार नहीं है, नाकामयाबी नहीं है, लड़ने की ताकत है और अपने अंदर ज़िंदगी को ज़िंदा रखने की एक तलब है। इस तलब को ज़िंदा रखने के लिए एक मुहिम चलाई है मैंने, जिसमें बहुत सारे लोगों ने मेरे साथ जुड़कर मुझे कृतज्ञ किया है। धन्यवाद है, आभार है, दिल से शुक्रिया है उन सब का जो अपनी ज़िंदगी की कहानियों को मुझसे शेयर कर रही हैं, जो मुझे बता रही हैं कि सच में दर्द सहने की ताकत जितनी नारी में होती है, उस दर्द को मिटाने की उससे दुगनी ताकत उसी नारी में होती है। अगर एक नारी किसी को जन्म दे सकती है तो वो तिल तिल मरती हुई अपनी ज़िंदगी को भी एक नया जीवन प्रदान कर सकती है। आज मैं जिनके साथ यहाँ पर बैठी हूँ, उनका नाम मैं आपके सामने उजागर नहीं करना चाहती, क्योंकि इनकी कहानी इतनी संवेदनशील है कि एक औरत होने के नाते, एक माँ होने के नाते मैं नहीं चाहती कि इस बच्ची की ज़िंदगी को मैं किसी के सामने भी इस तरीके से लाऊं कि वो इसका मजाक उड़ाए। पर आभार करती हूँ, दिल से शुक्रिया करती हूँ कि इसने इतनी हिम्मत तो की कि जो चीज़ इसके साथ हुई वो किसी और के साथ ना हो, उसके लिए ये आई आगे। आगे आकर इसने मेरी इस मुहिम में मेरा साथ दिया और मुझे एक हौसला दिया। मैंने इसे मना कर दिया था कि मैं नहीं तुम्हारी स्टोरी लाऊंगी सबके सामने, पर इसने कहा नहीं, मुझे लानी है, मुझे लानी है इसलिए क्योंकि लोग कहीं ना कहीं इस बात को समझें कि औरत केवल एक इस्तेमाल करने की चीज़ नहीं है। और इस युग में जहां हजारों राक्षस हैं, वहां पर एक राम आज भी जिंदा है। ये बात अलग है कि अपनी अपनी किस्मत है, किसको क्या मिलता है ये मुकद्दरों की बात है, पर उसे मिला है इसलिए शायद वो इतने कॉन्फिडेंस के साथ, इतनी अपनी शक्ति के साथ आपके सामने अपनी चीज़ रखने के लिए आ गई है। इनका नाम मैं हाइड करूंगी और इनको मैं एक नामकरण करके दे रही हूँ। आपको मैंने एक नाम दिया है और मैंने इसको नाम दिया है शक्ति। शक्ति इसलिए क्योंकि सच में इसमें बहुत शक्ति है। तो आप सबके सामने शक्ति की कहानी, शक्ति की जुबानी।
जय श्री कृष्णा।
मेरी कहानी तब शुरू होती है जब मैं 12 साल की थी। 12 साल की जब मैं थी तब मैंने काफ़ी चीज़ें सही अपनी लाइफ में, क्या-क्या चीज़ें मैंने फ़ेस की है मैं बता नहीं सकती आपको। मेरे जो माता-पिता थे वो बहुत ज़्यादा गरीब थे, हम लोग बहुत गरीब परिवार से थे, हमने काफ़ी चीज़ें झेली हैं। मैं मैं आपको बता बता भी नहीं सकती कि मेरे साथ क्या-क्या हुआ है। मेरे जो पिता है अब नहीं है इस दुनिया में, और जब मैं 10 साल की तब उनकी डेथ हो गई थी। और मेरी मतलब इतनी मजबूरी थी कि हमारे पास घर भी नहीं था रहने के लिए, हम किराए पे रहते थे। और और उस टाइम हमारी जो मजबूरी थी कि हमें घर से भी निकाल दिया गया। और और मेरे जो चाचा थे हम उनके पास रह रहे थे और उन्होंने भी सही से देखा हमें, मतलब खिलाया पिलाया सही से रहता। फिर धीरे धीरे पता नहीं अचानक से कैसा तूफ़ान आ गया हमारी ज़िंदगी में, हम मैं, मतलब मैं समझ नहीं पा रही थी हो क्या रहा है ये मे, मतलब मेरे साथ, मेरे भाई बहनों के साथ। मतलब एक दिन मैंने अपनी मम्मी को देखा कि मतलब चाचा मेरे उनके साथ कुछ कर रहे हैं, मैं समझ नहीं पाई कि क्या हो रहा था वो, मैं समझ नहीं पाई। और फिर फिर धीरे धीरे कुछ टाइम बीतने लग गया और वो चीज़ मेरे साथ होने लग गई। मैं समझ नहीं पा रही थी है, हो क्या रही है, क्या है। और जैसे जैसे फिर मेरी उम्र बढ़ने लग गई, मैंने चीज़ों को समझाई, फिर मुझे समझ आई मेरे साथ मेरे चाचे ऐसी हरकतें कर रहे थे, मेरा शोषण कर रहे थे मेरे खुद के चाचा। और मुझे बिलीव मतलब मैं भरोसा भी नहीं कर पा रही थी कि मतलब ऐसा मेरे चाचा कर सकते हैं। मैंने अपनी माँ को बताया कि चाचा ने मेरे साथ ऐसा ऐसा शोषण किया। मेरी माँ बहुत दुखी हुई, बहुत, पर उन्होंने कहा कि तुम्हारे तुम्हारे तुम कुछ नहीं कर सकती हो, तुम्हारे तुम सहने के अलावा कुछ नहीं कर सकते हो, तुम्हारे चार भाई बहन कहाँ जाएंगे, कोई नहीं है, कोई नहीं सहारा है। और मैं मेरे को मैं मेरे पास कुछ नहीं था सहने के अलावा, मैंने भी बस सहा। बस ये तीन चार साल ये चलता रहा, चलता रहा। मेरे चाचा ने मेरे साथ शोषण शोषण करते गए। कुछ टाइम बाद मेरे को जॉब मिली और मैंने जॉब जॉब करी। फिर कुछ दो तीन साल बाद मैंने दूसरी जॉब पकड़ी और सब कुछ अच्छा चल रहा था, सही चल रहा था सब कुछ। फिर धीरे धीरे पता नहीं क्या होने लग गया, आ, मेरे बॉस ने पता नहीं मेरे मतलब बहुत गंदी तरीके से देखने लग गए मेरे बॉस, और बहुत बैड टच करने लग गए। और पता नहीं क्या क्या कैसे क्या कर रहे थे बॉस, मैं समझ नहीं पा रही थी ये। फिर उन मतलब बहुत बैड टच कर रहे थे। फिर बॉस ने एक बार मुझे बुलाया अपने कैबिन में और उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें जॉब चाहिए, आगे तुम्हें कंटिन्यू करना है जॉब, तो तुम्हें फ़िज़िकल होना पड़ेगा। मैं शॉक हो गई, मैंने कहा मैं मैं समझ नहीं पा रही थी मैं क्या करूँ। मेरे माइंड में इतनी सारी बातें चल रही थी कि मैं क्या करूँ आगे, मेरे पास कुछ नहीं था कि मैं क्या करूँ। फिर उसके मतलब फिर मुझे मेरी मजबूरी ने मुझे मेरी मजबूरी मुझे क्या क्या नहीं करवा रही थी, मैं बता नहीं सकती आपको। मुझे उन बॉस के साथ फ़िज़िकल होना पड़ा। और जब बॉस ने काफ़ी टाइम तक मेरे साथ मेरे साथ फ़िज़िकल रहे और जब उनका पेट भर गया, मन भर गया उनका मेरे से, तो उन्होंने अपने जो भी कलीग थे उन रेफ़र कर दिया उनको। मुझे मैं मैं बहुत मजबूर थी, सच में मैं बहुत मजबूर थी, मैं समझ नहीं पा रही थी मैं क्या करूँ। मेरे चार भाई बहन, मेरी माँ, मैं उनकी शक्ल देखकर मेरी मजबूरी ने, मेरी इतनी मजबूरी थी कि मुझे ये सब करना पड़ा। मैं मैंने मैंने बहुत कुछ झेला है लाइफ में अपने, बहुत कुछ। और आगे रेफ़र करने के बाद उनमें से एक इंसान मुझे ऐसा मिला, मैं बिलीव नहीं कर सकती कि ऐसा ऐसा इंसान मिला मुझे इस दुनिया में, इस ऐसी गंदगी में मुझे राम जैसा राम जैसा लड़का मिला जिसने मुझे सपोर्ट किया, जिसने जिसने अब वो इंसान मुझे पढ़ा रहा है, लिखा रहा है, मुझे बता रहा है कि ये सही है, ये गलत है, मेरा साथ दे रहा है। मैंने, सब कुछ सही चल रहा था और सब कुछ सही चलने के बाद मैंने सोचा कि जो मेरा बीता हुआ कल है मैं उसके बारे में उनको बता दूँ। और मैं बहुत घबरा रही थी कि मेरे बताने के बाद जो मेरे साथ ये सब हुआ है, ये जो शोषण हुआ है, ये जो भी सारी बात मैं बता दूँ, तो मुझे डर था कि इस बात का कि वो मुझे छोड़ ना दे। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं बता दूँ। मैंने बहुत हिम्मत जुटाई और मैंने सोचा कि मैं बता देती हूँ और मैंने बोल दिया कि ये ये मेरे साथ हुआ है। और और वो उस टाइम पे मुझे छोड़ के चले गए। मैं समझ नहीं पा रही थी कि उनके मन में चल क्या रहा है। मेरे अंदर घबराहट हो रही थी कि वो मुझे छोड़ देंगे, मतलब छोड़ देंगे, और मेरे मैं मैं समझ नहीं पा रही थी क्या क्या हो रहा है मेरे साथ। फिर वो कुछ टाइम बाद आए और उन्होंने कहा कि हम शादी कर सकते हैं। मैं शॉक हो गई कि मतलब ऐसी दुनिया में इतने राम जैसे राम जैसे ऐसे इंसान भी हो सकते हैं जो मेरी ऐसी बातें जानने के बाद भी मुझे एक्सेप्ट करे। भरोसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा था, पर हाँ ये सच था कि वो मुझसे शादी करना चाहते हैं, मेरी सच्चाई जानने के बाद भी। अब सब कुछ अच्छा चल रहा है और मैं पढ़ना चाहती थी और अब वो मुझे पढ़ा रहे हैं और अब मैं एमबीए कर रही हूँ और वो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। और उन्होंने मुझसे क्या उन्होंने मुझसे कहा कि अब हम जल्दी शादी करेंगे और उन्होंने अपनी फैमिली को सबको बता दिया है कि अ, हम शादी करेंगे और मैं बहुत खुश हूँ। अब मैं जो लाइफ में करना चाहती हूँ वो मुझे करा रहे हैं।
बहुत गुस्सा आता है, बहुत बुरा लगता है, बहुत ही ज़्यादा घिन आती है इस बात पे कि जिस जिस्म से ये मर्द पैदा होते हैं उसी जिस्म को रौंदने का कार्य करते हैं। जो औरत उनको जन्म देती है उस दर्द को सहकर, उन मुसीबतों को सहकर उसी औरत को सिर्फ और सिर्फ एक जिस्म बनाकर कुचल दिया जाता है। बहुत ही ज़्यादा नफरत होती है उन आदमियों से जिनके लिए औरत एक मशीन की तरह सिर्फ समझी जाती है और वो उनको सिर्फ इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि वो ताकतवर हैं, उनके पास पैसा है, नाम है, शोहरत है। धिक्कार है ऐसे समाज पर, ऐसे लोगों पर जो समझते ही नहीं हैं कि हर नवरात्रि में पूजी जाने वाली औरत भी एक औरत ही है। उस देवी के रूप को पूजना उनके लिए बहुत आसान है, लेकिन उस लड़की को पूजना बहुत मुश्किल है जो उनको उस देवी के रूप में प्राप्त हुई है। धिक्कार है ऐसे लोगों पर, और खास करके ऐसे लोगों पर जो अपने घर की बेटियों को नहीं छोड़ते हैं। और एक सर्वे के अनुसार 98% लड़कियां अपने घर में अपने ही रिश्तेदारों से शोषित होती हैं। मैं तो क्या बोलूं, मेरे पास शब्द नहीं है। काट देना चाहिए ऐसे लोगों का गला सच में, जिन लोगों को यही नहीं पता कि कम से कम अपने घर की लड़कियों की हिफाजत करना उनकी मर्दानगी है, ना कि उनको शोषित करना। माफ़ कीजिएगा, शायद मेरा गुस्सा बहुत ज़्यादा फूट गया है, मैं क्षमा चाहती हूँ। <clears throat> हाँ, पर इस बच्चे की कहानी सुनकर बहुत अंदर से पीड़ा हुई, इसलिए शायद मैं बच्चा मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहती हूँ, हालांकि करने लायक नहीं हूँ क्योंकि आपने जो दर्द अपना बयान किया है वो एक ऐसा दर्द है जिसके आगे मैं तो, मुझे लगता है मुझे आपसे कुछ पूछना ही नहीं चाहिए, मुझे आपसे सवाल नहीं करने चाहिए, पर फिर भी आप जैसी ना जाने कितनी बच्चियां हैं हमारे समाज में, कितनी ऐसी लड़कियां हैं जिनको शोषित करा जा रहा है और वो अपनी मजबूरी में आकर शोषित हो रही हैं। तो कहीं तो किसी को तो रोकना पड़ेगा, कहीं किसी को तो थमना पड़ेगा, कहीं किसी को तो इन चीज़ों के खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा। एक मैं अकेले या एक अकेली शक्ति मिलकर इन चीज़ों को नहीं रोक सकती। एक बहुत बड़ा संगठन चाहिए, एक बहुत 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 बड़ा इसके अंदर समूह चाहिए जो इन चीज़ों को रोक दे। किसी के बलात्कार होने के बाद कैंडल्स मत जलाइए, कैंडल्स पहले जलाइए हर इंसान के दिल में, दिमाग में, ताकि वो किसी औरत का बलात्कार करे ही ना।
पहले ही अपने घर के अंदर, अपने घर में पल रहे मर्दों के दिमाग को एक ऊर्जा देकर, एक प्रकाश देकर उनको औरत की वैल्यू करना सिखाइए। हर एक माँ को चाहिए कि वो अपने बेटे को ये शिक्षा दे कि पहले तू जिससे जन्मा है ना, उसके पैर छूने से पहले अपने अंदर ये संकल्प कर कि इस दुनिया की हर औरत उतनी ही पूजनीय है जितनी तेरी माँ है। ये चीज़ अगर हर माँ अपने बच्चे को सिखाएगी, अपने बेटे को सिखाएगी, तो शायद कहीं हम इस चीज़ को रोक पाएंगे, थाम पाएंगे। क्या बोलूँ मैं, मेरे पास तो सच में सोचने समझने की शक्ति ख़त्म हो गई है। हाँ, शक्ति, जब आपको ये पता चला कि आपकी पिताजी की मृत्यु के बाद आपकी माताजी को शोषित किया जा रहा है और वो मजबूरी में अपना शोषण करा रही हैं, और मुझे पता है कि कुछ समाज के लोग ये कहेंगे कि कोई मजबूरी नहीं होती, वो खुद इसमें इन्वॉल्व होंगी, ब्ला ब्ला ब्ला। किसी औरत की मजबूरी पर कटाक्ष करना बहुत आसान होता है, लेकिन ऐसे कहते हैं कि जे तन लागे वही तन जाने, पीर पराई कोई ना जाने। तो मैं कैसे बोल सकती हूँ कि उन्होंने आप सबकी खुशियों के लिए वो चीज़ नहीं बर्दाश्त की होगी। मजबूर थी, हालातों से बंधी थी, वरना कोई औरत नहीं चाहती कभी भी अपने साथ ऐसा करना। पर जब उनके साथ ये सब हो रहा था तो आपके अंदर एक विद्रोह नहीं आता था? आपको ये लगता नहीं था कि आप इस चीज़ के लिए अपने घर के और लोगों को, आपके घर में और भी तो सदस्य होंगे ना, आपकी दादी, ताया, ताई, चाची, उनकी भी पत्नी होंगी और उनके भी बच्चे होंगे, तो आपको ऐसा नहीं लगता था कि आपको उनसे बात करना चाहिए था, या आपको आपको अपने बलबूते पे जाकर पुलिस में रिपोर्ट करानी चाहिए थी, या आपको रोकना चाहिए था? ऐसा कभी ख्याल आपके मन में नहीं आया बेटा?
गुरु माँ, जब मैंने अपनी माँ को देखा अपने चाचा के साथ, मैं समझ नहीं पाई थी कि ये हो क्या रहा है। मैं शौक थी और मेरी उम्र तब दस साल दस साल की थी मैं। और जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ती गई, तब मेरे जब मेरे पे वो चीज़ हुई जो मेरी माँ के साथ हुई है, तब तब मुझे समझ आया कि मेरे साथ शोषण हो रहा है, मेरी माँ के साथ भी हो रहा है। और मैंने अपनी माँ को बताया तो मेरी माँ बहुत दुखी थी, मगर मेरी माँ मजबूर थी। मेरी माँ मजबूर थी, वो कुछ नहीं कर सकती थी, क्योंकि मेरी माँ जानती थी कि चार बच्चे हैं और मैं हूँ, मैं भी कुछ लायक नहीं थी, मैं भी कुछ नहीं कर सकती थी, मेरी माँ भी कुछ नहीं कर सकती थी, तो हम मजबूर थे।
पर आप अपने आसपास अपने किसी को हेल्प के लिए बोल सकती थी, आप किसी को बता सकती थी कि आपके साथ क्या हो रहा है क्या, या आपको बिल्कुल किसी पे ट्रस्ट ही नहीं था?
जिस गुरु माँ, मैंने अपनी माँ को बताया तो मेरी माँ ने कहा हम
वो तो खुद ही शोषित थी, वो क्या कर लेती हैं आपके लिए?
माँ ने मुझे चुप करवा दिया कि हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म, आप समझ नहीं पाई कि आपको क्या करना चाहिए।
कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए ये शोषण हम सहते गए।
हम्म, ये गलती आप मत करिएगा। आपके साथ अगर कुछ गलत होता है, आपके साथ कुछ ऐसी गतिविधियाँ होती हैं और अपने घर में जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं उन्हें समझाइए, उन्हें उन्हें सच में ये चीज़ बताइए, उनसे खुलकर बात करिए कि कोई इंसान अगर उनको गलत तरीके से, भद्दे तरीके से हाथ लगाता है तो उस लड़की को उस चीज़ का विद्रोह करना चाहिए। उसको वो करने के लिए उसे डर के, सहम के चुप नहीं हो जाना चाहिए। उसे उठाकर उसी समय उसे चप्पलों से मारना चाहिए कि तूने मुझे हाथ लगाने की हिम्मत कैसे कर दी। उसी समय उस लड़की को उठाकर गली मोहल्ले में हल्ला मचाकर कहना चाहिए कि ये आदमी मेरे साथ गलत कर रहा है। इतनी हिम्मत आपके अंदर होनी चाहिए। अगर ठाकुर जी ने आपको जन्म दिया है, दो रोटी अगर आपके भाग्य की लिखी है तो वो उस आदमी के ऊपर आश्रित नहीं होगी। वो खिलाने के लिए कोई ना कोई और आपका सहारा बन के आ जाएगा, लेकिन वो आदमी बिल्कुल नहीं जो आपके या आपके परिवार की बच्चियों का शोषण कर रहा है। इस बच्ची में नहीं थी और शायद इस बच्ची के साथ हम जैसे कोई भी लोग नहीं थे जो इसको सपोर्ट कर पाते। ये हमारी बदकिस्मती रही है कि हम जानते ही नहीं है कि किसके घर में क्या हो रहा है और हम वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते। ना हमारे समाज के अंदर ऐसी कोई हेल्पलाइन है, ना हमारे अंदर कोई ऐसी गुप्त रूप से ऐसी कोई एनजीओ चलती हैं जहाँ पर बच्चियाँ अपने दिल की बात कह सके, लेकिन यहाँ कह सकती हैं, यहाँ कह सकती हैं और यहाँ पर उनकी मदद के लिए हम हमेशा निरंतर खड़े हैं, हम उनका साथ देने के लिए हमेशा खड़े हैं। बाबा, मतलब क्या बोलूँ मैं, मैं तो आज भी किसी किसी को सोच नहीं सकती। अगर मेरी तरफ कोई बुरी नज़र से देख ले तो मैं तो उसकी वहीं पे खड़े खड़े खाट खड़ी कर देती हूँ। और मुझे तो आज भी नहीं ये सोच आ रही कि कोई मुझे गलत तरीके से टच कर दे तो मैं उसका क्या कर दूँ। मैं तो सच में चीर के पटक दूँ, फिर उसके बाद जो भी हो मैं सोचूं भी नहीं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। बट बहुत बहुत अफसोस हो रहा है, बहुत घृणा हो रही है ये सोच कर कि इतनी छोटी उम्र में आपने ये सब कुछ सहा, ये सब सब चीज़ें आपके साथ हुई। बच्चा, जब आपके पास में आ, आपको जॉब का ऑफ़र मिला, जब आपको कहा गया कि आप घर से बाहर निकलकर और आप जॉब करिए, तब आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आया? मतलब आपको क्या लगा कि मैं इस इन सब चीज़ों से भाग जाऊंगी, ये आया? या आपको ये लगा कि मैं अब अपने बलबूते पे खड़े होकर अपने और अपने परिवार का पालन पोषण कर पाऊंगी? क्या क्या चीज़ फील हुई मेरी जान आपको उस वक्त?
मैं बस यही चाहती कि मुझे उस दलदल से निकलना है। मैंने अपने माँ को शोषित होते हुए देखा है, किस तरीके से मेरे चाचा ने उनको इतना परेशान कर दिया था, इतनी बुरी-बुरी चीज़ें करी है, मेरे बहुत परेशान किया, मुझे किया, मे, मेरा शोष मेरा शोषित किया। और मैं नहीं चाहती कि मेरे छोटे-छोटे भाई-बहनों को कोई दिक्कत हो। मैं नहीं चाहती थी जो मेरे साथ हुआ मेरी छोटी बहनों के साथ हो। बस मुझे ये था कि मुझे अपनी बहनों को इस दलदल में नहीं धकेलना।
अचानक कहीं आपके अंदर ऐसा लगने लगा जैसे आप उनकी बड़ी बहन ना होकर उनकी माँ हैं आपको
मुझे हिम्मत आ गई थी क्योंकि बस मैं चाहती थी कि नहीं, मैं अपनी बहनों के साथ ये नहीं हो, होना होना देना चाहती थी।
बहुत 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 बड़ी बात है।
और मैं और मुझे जॉब मिली और मैं जॉब मुझे मैंने जॉब पकड़ी और बहुत मैंने मेहनत करी और अब सब ठीक है।
बहुत अच्छा है, ये बहुत बड़ा आशीर्वाद है ठाकुर जी का कि आपके साथ सब कुछ अच्छा है। लेकिन जब आ, आपको जब आपने जैसे बताया कि आपको दूसरी जॉब मिली और दूसरी जॉब में भी आपके बॉस ने आपको आ, आपके साथ जो कुछ भी हुआ उसके बाद आपको मतलब कैसा लगता था? क्या क्या अनुभव होता था?
जब मैंने पहली जॉब करी थी सब कुछ सही चल रहा था। फिर अचानक मैंने दूसरी जॉब पकड़ी क्योंकि मजबूरियाँ थी कुछ, तो मुझे निकाल दिया गया जॉब से। मैंने सोचा नहीं था कि दूसरी जॉब मिलने के बाद ठीक था, सब कुछ सही सही चल रहा था। अचानक से जो मेरे बॉस थे उन्होंने मतलब बहुत बुरी नज़र से मुझे देखना शुरू कर दिया, टच करना कर दिया।
आजकल हर जगह है मतलब आजकल हर जगह ये होता है कि लड़कियाँ जिस भी ऑफिस में काम करती हैं वहाँ पर उनके एम्प्लॉयज़ या बॉस उनको इस तरीके से एक्सप्लोड करते हैं।
हम्म।
ये ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि वहाँ भी लड़कियाँ मजबूरी के कारण या अपनी जॉब को बचाने के लिए बोल नहीं पाती हैं, खड़ी नहीं हो पाती हैं, जो कि एक बहुत बड़ा कारण होता है। उनके तो शोषित होने का होता ही है, साथ में और लड़कियों के शोषित होने का एक बहुत बड़ा कारण बन जाती है ये चीज़। जी बच्चा।
मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि जो इतने साल पहले मेरे साथ हुआ और वो फिर से होने लग गया मेरे साथ। मैं फिर बहुत बहुत परेशान हो गई। वो जो पिछली बातें थी मेरे दिमाग में घूमने लग गई, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। पर मैं मैं उस हाँ, मैं कुछ नहीं कर मैं कुछ नहीं कर पा रही थी।
बहुत गुस्सा आता होगा ना?
पर मैंने हिम्मत जुटाई और मैंने वो जॉब जॉब छोड़ने की सोची। पर मुझे बॉस ने कैबिन में बुलाया एक दिन। मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी कि नहीं सर मुझे ज़रूरत है, उस टाइम भी मेरे को बहुत ज़रूरत थी वो जॉब की। तो सर ने कहा, मेरे बॉस ने कहा कि आपको फ़िज़िकल होना पड़ेगा, आपको मतलब ये जॉब रहनी है, जॉब चाहिए तो आगे कंटिन्यू करनी है तो। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ, मेरे पैरों तले ज़मीन चली गई थी। मैं समझ नहीं पा रही थी, मेरे को लग रहा था इस दुनिया में सब एक ही जैसे हैं।
क्योंकि आज तक मैं लाइफ में मेरे चाचा ऐसे थे, मतलब अब मैं बाहर निकली हूँ, मेरे बॉस ऐसे हैं, मेरे को मेरे को कोई सही नहीं लग रहा था। सब एक जैसे मर्द लग रहे थे, मुझे चिढ़ हो गई है मर्द से। मैंने बस मैं कोशिश कर रही हूँ, कोशिश कर रही थी कि मैं उस दलदल से निकलूँ, पर मेरे सर ने मेरी मजबूरी थी, मैं मुझे फ़िज़िकल होना पड़ा। वरना मैं कुछ नहीं कर पाती, ना अपने भाई बहनों के लिए कर पाती, ना अपनी माँ के कर पाती, मैं रोड पर आ जाती। तो मुझे मेरी मजबूरी ने ये सब करना पड़ा और मेरे बॉस ने मुझे आगे रेफ़र करा अपने कलीग से, तो बहुत कुछ सहना पड़ा है मुझे।
आपको कभी ऐसा लगा नहीं कि आपको इस चीज़ के लिए किसी की मदद लेनी चाहिए? कोई दोस्त, कोई कोई एनजीओ, कोई पुलिस, कोई कोई किसी भी तरह का कोई इंसान? या सच में ट्रस्ट ही खत्म हो गया था सब पे?
मेरे अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी कि मैं ये सब किसी को कहूँ, बिल्कुल भी नहीं थी। क्योंकि मुझे सब एक ही जैसे लग रहे थे कि मुझे लगता था कि मैं किसी को बताऊँगी या तो वो मुझे ही गलत समझेगा या तो मेरा फ़ायदा उठाएगा।
हाँ। एग्जैक्टली, हमारे समाज में ऐसा ही होता है कि जब लड़की अपने बारे में बताने जाती है तो आधे से ज़्यादा उंगलियाँ इस चीज़ पर उठ जाती हैं कि यही ऐसी होगी, यही कैरेक्टरलेस होगी, यही आ, कम कपड़े पहनती होगी, यही अपने आ, जलवे दिखाती होगी। हाँ, ये बात बिल्कुल सच है कि आधे से ज़्यादा टाइम औरतों को या लड़कियों को ही इस चीज़ के लिए गलत माना जाता है। मर्द तो भैया दूध में नहाता है रोज़ाना, कच्चे दूध में नहाता है रोजाना, और उससे ज़्यादा साफ कैरेक्टर और उससे ज़्यादा साफ कोई नहीं होता इस दुनिया में, क्योंकि मर्द मर्द है, वो एक जिंदगी दे सकता है, लेकिन उस जिंदगी को बचाने का कार्य वो मर्द कभी नहीं कर सकता। इसलिए वो तो हमेशा पाक और पवित्र है। ये बात अलग है कि हमारे समाज के अंदर, हमारे देश के अंदर जितनी भी नदियां हैं वो सारी की सारी स्त्रियों के नाम पे बनी है। माँ गंगा खुद एक देवी है, माँ यमुना खुद एक देवी है, लेकिन उसके बावजूद भी पवित्र सिर्फ आदमी है, औरत नहीं। हे मेरे गोविंद, आप भी आदमी हो, पर पता नहीं क्या बोलूं मैं। आपने तो द्रौपदी को आकर बचाया, यहाँ कृष्ण जैसा एक भी हो जाए तो मुझे लगता है कि हर बच्ची अपने घर से अपने आप को सुरक्षित समझ कर घर से बाहर निकल पाए। हम्म। जब आपकी मुलाकात हुई जिन जिनके साथ अभी आपकी शादी होने वाली है, वी आर वेरी हैप्पी और आप बहुत खुश रहो उनके साथ।
हम्म हम्म हम्म।
जब आपकी उनसे मुलाकात हुई तो आदमी का इतना घिनौना चेहरा देखने के बाद आपको ट्रस्ट हुआ उस आदमी पे?
अ, मेरे जो बॉस थे उन्होंने रेफ़र किया था मुझे जब, तो मैंने काफ़ी काफ़ी लोगों से मिली थी मैं, मतलब काफ़ी फिज़िकल हुई थी मैं सब। तो मैं मेरे को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि ऐसी गंदगी में, ऐसे दलदल में एक ऐसा रा, राम जैसा इंसान होगा।
हम्म, वो नेचुरल बात है कि आदमी का बचपन से ऐसा रूप देखा हो।
और वो मिले, मैंने मेरे को बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा था कि वो इतने अच्छे होंगे। और उन्होंने और इतना सपोर्ट किया है मुझे, इतना सपोर्ट किया मैं बिलीव नहीं कर सकती। वो अभी मुझे पढ़ा रहे हैं और मैं अभी एमबीए कर रही हूँ, वो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। तो हम शादी करने वाले हैं, उन्होंने अपनी जो मेरी बात शादी करने वाले हैं हम और हम बहुत खुश हैं।
बहुत अच्छी बात है और अ, अच्छा लगता है ये देखकर कि इस दुनिया में शायद कुछ ऐसी माएँ हैं जिन्होंने राम जैसे बेटे भी पैदा किए हैं जो सच में औरत की वैल्यू करना जानते हैं। और कितना अच्छा होना अगर हर घर में ऐसा राम हो, हर घर में एक ऐसा लड़का हो जो औरत की इज़्ज़त को अपनी माँ और अपनी बहन की इज़्ज़त समझकर अपने सर आँखों पे बैठाना जानता हो। और सल्यूट करती हूँ मैं, सलाम करती हूँ ऐसे लड़के को जिसने आपकी ज़िंदगी, आप, आपको डर नहीं लगा जब आपने अपनी ज़िंदगी का सच उसके सामने रखा?
मुझे बहुत डर लग रहा था। मैं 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 अब किसी को नहीं बता पा रही थी ये बात जो मेरे साथ हुआ। मैंने भी जो ये बात थी मैं अपनी माँ को भी डर डर के बता रही थी, पर मैंने काफ़ी हिम्मत जुटाई, काफ़ी हिम्मत जुटाकर मैंने बताया और उन्होंने वो जब मैंने बताया था उनको ये बात, वो वहाँ से चले गए थे। और उस टाइम मेरे माइंड में इतनी बातें आ रही थी कि अब ये मुझे छोड़ देंगे, ये नहीं, ये भी वैसी हैं, इनकी भी थिंकिंग ऐसी होगी कि मेरी गलती है।
या ये भी अब मुझे यूज़ करेंगे और ये भी अब मेरा सिर्फ फिजिकल शोषण करेंगे।
हाँ। हाँ। और वो आए, दो मिनट बाद आए और उन्होंने अचानक से मुझे कहा कि हम शादी कर सकते हैं। और मैंने सोचा भी नहीं था कि वो ये सब जानने के बारे में, मेरे पास जानने के बाद भी वो मुझसे कहेंगे कि आप मुझसे शादी करेंगे, तो इससे बड़ी बात मेरे लिए हो नहीं सकती।
शायद आपकी कोई बहुत अच्छे पुण्य, आपके कोई बहुत अच्छे प्रताप रहे होंगे।
हाँ जी।
अम, हम क्यों ये भूल जाते हैं कि जब कोई एक स्त्री को हम उस गलत नज़र से देखते हैं या उस गलत दृष्टि से देखते हैं तो हम क्यों नहीं उस औरत के अंदर अपने घर की बेटी, अपने घर की बहन, अपने घर की माँ के चेहरे को देखते हैं? क्यों हम ये नहीं सोचते हैं कि इस प्रकृति ने पुरुष को एक स्त्री दी है जो उसके लिए पूरी है, उसके लिए पूरक है? क्यों वो हर स्त्री के अंदर एक वहशीपने की तरह नजरें गड़ाए उसको खाने के लिए दौड़ता है? अरे खाने के लिए बहुत सामान है दुनिया के अंदर भाई, वो खाओ ना, एक औरत को क्यों खाने जाते हो? उस औरत की इज्जत आप नहीं ले रहे होते हो, सच बोलूं आप अपनी इज्जत गंवा रहे होते हो। ईश्वर की नज़रों में आप खुद अपने आप को गिरा रहे होते हो। ठीक है सामने नहीं खड़े हैं लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से तो देख रहे हैं ना कि आपकी घिनौनी हरकतें कैसी हैं, आप किस तरह की, कैसे असामाजिक लोग हैं ये, इनकी मानसिकता कैसी होती है। ऐसे मानसिक विकारों वाले सारे आदमियों को एक जेल में बंद कर देना चाहिए या एक पागल खाने में बंद कर देना चाहिए और इनको कहना चाहिए तुम्हारे अंदर जितनी भूख है ना, जितनी हवस है ना, एक दूसरे पे निकाल के ख़त्म करो, ताकि इनको पता चले कि उस औरत को वो जब उत्पीड़न देते हैं, जब उस औरत को टॉर्चर करते हैं, उस छोटी सी बच्ची को जब ये शारीरिक शोषण करते हैं तो वो दर्द कैसा होता है, वो भावना कैसी होती है, वो घिन्नता कैसे होती है।
कैसे एक लड़की उन सब चीज़ों को सहकर अपने आप में ये हिम्मत जुटा पाती है कि ये दुनिया में वो ज़िंदा रहने लायक भी है? कैसे वो खुद से प्यार कर पाएगी? कैसे वो एक नया अच्छा एक अपना परिवार खड़ा कर पाएगी? कैसे वो किसी दूसरे के घर में जाकर वो ममता, वो करुणा बरसा पाएगी? पर आप इस चीज़ में बहुत सौभाग्यशाली हो कि आपको एक साथ बहुत अच्छा मिला, आपको एक ऐसा इंसान एक जीवन साथी के रूप में मिला जिसने सच में आपको एक बहुत सपोर्ट किया। क्या वो आपकी फैमिली को, आपके भाई बहनों को और आपकी मदर को भी सपोर्ट करते हैं? आपका चाचा का घर छूटा या नहीं, पहले तो मुझे ये बताओ।
घर तो छूट गया है। जब मैंने इनके इनसे मिली मैं, इन्होंने जब मुझे सपोर्ट किया, सपोर्ट अब ये मेरे जो सारा खर्चा है ये उठाते हैं। ये बोलते हैं आपको जो करना है, जो करना है आप वो करो। मैं पढ़ना चाहती हूँ और वो मुझे पढ़ा रहे हैं और मेरे भाई बहनों का खर्चा भी ये उठा रहे हैं, तो मैं बहुत खुश हूँ। और
सच में भाई आपको तो साक्षात में ईश्वर ही किसी रूप में मिल गए हैं।
हाँ जी।
और मैं तो यही कहूँगी कि ऐसे इंसान का तो पैर धो धो के पीना भी कम होता है। आप आपको कैसा लगता है बेटा? आपने मर्द के दो रूप देखे, एक रूप बहुत ही घिनौना, बहुत गंदा, बहुत वाहियात देखा आपने, और एक रूप आपने इतना अच्छा देखा।
हम्म।
मतलब आपने तो जीते जी मुझे लगता है कि आ, मैं रावण नहीं बोलूँगी बिकॉज़ रावण के अंदर तो बहुत क्वालिटीज़ थी, तो वो रावण तो नहीं है वो, मतलब क्या बोलूँ मैं, वो तो आ, सुअर से भी गंदे जो लोग होते हैं उनसे भी ज़्यादा कोई गंदी परिभाषा होती होगी दुनिया के अंदर।
हम्म।
तो आपने एक वैसा रूप देखा अपने चाचा के रूप में, अपने बॉस के रूप में, और अब आप इनके रूप में एक राम देख रहे हो, सच में राम ही हैं।
हम्म।
तो आ, कैसा लगता है एक पुरुष के ये दो रूप देख के? विश्वास होता है कि आपके साथ ऐसा इतना सब होता है, या कभी-कभी डर लगता है?
मैंने देखा है इस दुनिया में अच्छे लोग हैं तो बुरे लोग भी हैं, और जो मेरा पास था वो बहुत ज़्यादा ही बुरा था, पर अब जो मेरे साथ हो रहा है, जब अब मेरे साथ मेरे राम जैसे पति हैं जो होने वाले हैं, वो बहुत अच्छे हैं। तो अब जो जो मेरे साथ हुआ है वो अब मैं यार या हाँ जी, अब मेरे साथ जो होगा अब अच्छा ही होगा क्योंकि ये मेरे साथ है।
उसको तो हम नहीं मिटा सकते। हाँ
आपका और कान्हा जी का तो आशीर्वाद है ही, और बस आप मुझे कुंडली देख के बताइए आगे का सफ़र हमारा कैसा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, ज़रूर मैं आपको बताऊंगी कि आपका सफ़र बहुत अच्छा रहेगा और कैसे और अच्छा बना सकते हैं उसके लिए। वो तो खैर मैं आपको अभी अपन बैठेंगे, बहुत सारी बातें अपने को करनी है यहाँ से अप, हमारे साथियों के साथ हटके। पर आ, हम रोज़ कहीं अपनी ही उलझनों में उलझे हैं। ज़िंदगी के फ़लसफ़े को हम अपनी ही शब्दों में समझने की कोशिश करते रहते हैं। हर रोज़ ज़िंदगी की किताब को अपने ही अनुसार बदलने की कोशिश करते रहते हैं। आज सैड सॉन्ग पसंद नहीं है तो आज हम लव लव सॉन्ग सुन लेते हैं। आज लव सॉन्ग पसंद नहीं है तो आज हम क्लासिकल सुन लेते हैं।
ज़िंदगी इससे परे भी बहुत कुछ है। वो अपनी ही एक गज़ल लिख रही होती है, अपने ही शब्दों में किसी को ढाल रही होती है। इतनी छोटी सी बच्ची की ज़िंदगी में इतने काले गंदे साए, उन सायों से निकलना, उन सायों को दिन रात झेलना आसान नहीं है। पर यही तो शक्ति है, यही तो नारी है, यही यही आकर तो औरत औरत कहलाती है। शायद इस जगह कोई मर्द होता तो जाके डूब मरा होता, पर चूँकि ये औरत थी इसीलिए इतने सब के बावजूद भी ज़िंदगी को आगे जीने की एक चाह लेकर बढ़ती जा रही है। आप सबसे गुजारिश करूंगी कि आप मेरी इस बच्ची को अपना आशीर्वाद ज़रूर दें, ज़रूर ब्लेस्ड करें कि इसकी ज़िंदगी हमेशा अच्छी हो, ये आगे कभी वो दुख वो पीड़ाएं ना देखें जो इसके पास्ट में इसने देखी हैं। इसके भाई बहन बहुत समृद्ध बने। आप सब लोग ज़रूर कमेंट करके मेरी इस बच्ची को आशीर्वाद देना ज़रूर, भूलना मत। एक और बात कहना चाहूँगी, हो सकता है कि ये कहानी बहुत सारे लोगों को अपनी नज़र आए, इसमें कुछ चीज़ें आपको अपने साथ होती नज़र आए। शेयर करना, ऐसे लोगों से शेयर करना जो ऐसे लोगों के इर्द गिर्द पल रहे हैं और शायद इसकी ज़िंदगी से प्रेरित होकर वो अपने आप को बचा सकते हैं। शायद फिर कोई शक्ति किसी चाचा के हाथ शोषित होकर अपनी ज़िंदगी, अपना बचपन नहीं बिगाड़ेगी। वो खड़ी होगी अपने बलबूते पे। जो काम इस बच्ची ने एक बहुत लंबे सफ़र के बाद किया, वो काम बारह साल की वो शक्ति कर पाएगी। मैं मुहिम करती हूँ, आग्रह करती हूँ आप लोगों से कि मेरी इस तपस्या में मेरा साथ दीजिए। मेरे इस सफ़र में उन बच्चियों को बचाने का प्रयास निरंतर चालू रखिए। शेयर करिए और उन्हें ये समझाइए कि वो कमज़ोर नहीं हैं, उनमें ताकत है, वो लड़ सकती हैं, वो संभाल सकती हैं। ये सारथी परिवार ऐसी बच्चियों की मदद के लिए हमेशा खड़ा है। मेरे सारथी परिवार के अंदर जितने भी पुरुष हैं, मैं उन सबसे गुजारिश करती हूँ कि अपने इर्द गिर्द में, अपने आस पड़ोस में ऐसी बच्चियों का साथ देने के लिए आगे आइए। साथ दीजिए ऐसे लोगों का जिनका कोई नहीं होता।
ठाकुर जी के रूप में उनके जीवन में प्रवेश करिए और उनका सहारा बनिए। हारे का सहारा सिर्फ शाम नहीं है, हारे का सहारा हर एक इंसान है और हर एक इंसान में मेरा श्याम बसता है। मेरे ठाकुर जी हर इंसान के हृदय में हैं, उनकी आत्मा में हैं। किसी भी बच्ची का बचपन मत उजड़ने देना, किसी भी लड़की को उसके काम की जगह पर शोषित मत होने देना। विद्रोह करना सीखो, लड़ना सीखो, गलत के लिए आवाज़ उठाना सीखो। आज के लिए बस इतना ही, फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। हम जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।